स्टुदेंट्स वेल्कम टू सीयार इंटरनेशनल ऑनलाइन इस्टूडी सिस्टम आज का जो टॉपिक हो है स्कुएरूट फाइंड करना कॉंप्लेक्स नंबर प्रेजिस तरह जे हमें मालूमें कि ने पॉस्टिव रियल नंबर जो होता है वी नोग दैट स्कुर्ण रूट फाइंड पॉस्टिव रियल नंबर जो होता है वी नोग पॉस्टिव रियल नंबर जो है ठीक सिमिलर्डी तरह स्कुर्ण रूट ओफर कॉंप्लेक्स नंबर इस ओल्वेज अ कॉंप्लेक्स नंबर यह चीज इंपॉर्टेंट है जो में ध्यान लगने है ठीक है तो अब मैं एक एक्जांपल से आपको explain करता हूं इसे तो let's take an example मैंने एक example consider किया है यह लेट कर दिया मैंने 5-12 आयोट ठीक है वी नीट तो find out find its square root ठीक है अब ध्यान से देखिए यह जो नंबर लिखा हुए complex नंबर यह तो अब इसका square root भी complex ही होगा सो let square root of this number 5-12 आयोटा जो पल्स टूट कि complex ही होगा तो let's consider x plus आयोटा ठीक है यह होगी हमारी equation number 1 ना अब यह square root आ रहे है इसको remove करने का एक ही तरीका होता है स्क्वेरिंग बोड़ साइट तो मैं दोने त्रफ स्क्वेरिंग कर देता हूं ना हूं स्क्वेरिंग equation 1 अब बोड साइट माठ जैसे इस्क्वाइट करें यह में मिल जाएगा 5-12 आयोटा is equals to left hand side सब्सक्वapolis अंसक्व sih आइगा सबस्काइब करते ही यह क्या मिल जाएगा एकशेट इंक आयोटा इसको मैंने सनी होगा होगा वाइट सक Urs नस्ट टाइमन ऐसले यह एक्षाय or एए और इधर 5-12वाइटना चाहिए इसको मैंने सोफारेगेis अब हम दोनों साइड को जैसे ही compare करेंगे तो दीए real part यहाँ पर क्या आ रहा है x square minus y square तो इसकी value होगे 5 and यहाँ से 2xy इसकी value कितनी होगे minus ठीक है तो यह value हमें मिल चुकी है अब दीए एक property मैं use करूँ है यहाँ पर now we know that यह property है इसको आप open करेंगे तो खुदी समय में आजाएगा कि किस तरह से लिखी है इसका जो whole square होगा यह होगा x square minus y square whole square plus 2xy whole square ठीक है यह हम इसको आप अगर open करेंगे ना दोनों साइड तो आपको x square plus y square whole square given by x square minus y square की value कहा है 5 तो 5 का है square हो जाएगा प्लस इसकी value कितनी थी माइनस 12 इसका square हो जाएगा दोनों का square कितना होगा 5 का square 25 और 144 दैट इस 169 तो हमें यहां से x square plus y square की value कितनी मिल गए देखेंगे दो value आएएगे प्लस भी आएगा और माइनस भी आएगा प्लस माइनस थर्टीन आएगा बट क्योंकि यह स्क्वेर में हैं दोनों नमबर तो वह वैल्यू जो होगी और X और Y दोनों है ठीक है तो यह नेगेट्गकर मेंबर नहीं है इसलिए हम चैनी केनी 17 को डिसकार्ड कर दियूरी है तो यह वैल्यू हमकि ना हमारे पास यह बहुँत एक वेस्प्रेस स्कॉर माइनस य स्कॉर्ट हु! x square minus y square is equal to 5 अब दोनों equation को मैं क्या कर रहा हूँ add कर देता हूँ तो add करने से क्या आ जागा 2x square और right side भी 13 और 5 15 और we can say x square is equal to 9 अब x की value कितनी आ जाएगी यह देखें यह x real है तो यह plus और minus दोनों consider करने में जाएगा तो x की value आ गए plus minus 3 now y कितना आ जाएगा y की value यहां से मिल जाएगे मैं x की जगा रख दीजे 3 तो कितना हो जाएगा 3 to 6, 2 divide हो गया minus plus 2 अब यह minus plus कैसे आए वो मैं आपको बता रहूँ क्योंकि देखें जो 2xy है जो दोनों का product है यह negative है it means जब मैं 3 value रखोंगा तो यह minus का 2 आएगा और जब मैं minus 3 रखोंगा तो यह कैसे आएगा plus का 2 आएगा इसलिए sine reverse हो गया है ठीक है इस equation की help से है तो यह value हमें मिल गई है ठीक है तो x और y दोनों की value आ चुकी है अब हमें equation 1 में दोनों put कर देनी है now putting in equation 1 putting x and y in equation 1 तो equation 1 से में क्या मिल जाएगा root 5 minus 12 iota is equals to x की जिएकर plus minus 3 तो plus minus common ले लेता हूं तो 3 और इसके क्योंकि sine reverse हा तो minus आ जाएगा और 2 iota बस यही answer हो गया है ठीक है तो अब इस तरह के question आप और solve करके देखिएगा ठीक जाएगा तोस्ते प्जाएगा जाएगा के बस्ते ले जाएगा